तो एक कॉन्सेप्ट है, लिख लो, म्यूचुअल फंड का है कि portfolio, क्वेश्चन portfolio में डाला हुआ है, लेकिन जो कॉन्सेप्ट है वो, अ, म्यूचुअल फंड का ही कॉन्सेप्ट है। एक्चुअल में हमारे सिलेबस में ऐसा कुछ टॉपिक नहीं डला है, मेरी बात समझे? ऐसा क्यों करवाया गया सर, टॉपिक के कॉन्सेप्ट के साथ करवा देते हैं। अ, अगर मैं कहूँ चाहे न्यू स्कीम की बात करूँ, ओल्ड स्कीम की तो बात छोड़ ही दो, न्यू स्कीम में ऐसा कोई थियरी लिखा नहीं है, पर क्वेश्चन अचानक आ गया था, तो एक बार लिखो टॉपिक, धीरे से समझ में, धीरे से आएगा, सुनने की कोशिश करना बस। FAMA Net Selectivity, बाप रे बाप इतना बड़ा नाम है। हाँ सर, FAMA Net Selectivity. सर ये क्या है एक्चुअल में बेटे, ये कहाँ, अगर मैं कहूँ इसका कोई थियरी नहीं है, अचानक से क्वेश्चन दे दिया और वो भी गलत क्वेश्चन दिया यार, पर वो मुझे करवाना पड़ेगा। Portfolio में डाला हुआ है, मैं नंबर पे आ जाऊंगा। म्यूचुअल फंड का तो सारा हो ही चुका है, portfolio में डाला हुआ है ये क्वेश्चन, डिस्कस कर ले क्या है आखिर, क्या है, ध्यान से करना बेटे। FAMA Net Selectivity Model भी लिख सकते। सर फामा कौन है? फामा जैसे शार्प रेशियो पढ़ा है, ट्रेनर रेशियो पढ़ा है, ऐसे एक फामा है। और ये क्या कहता है सुनना, हमारे काम की चीजें कहता क्या है, इस ध्यान से सुनना, कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट समझ लोगे दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो फिर तो दिक्कत है आपको। सर ये बना सकते हैं कि आप जो बना रहे हो बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। यह है राम, ध्यान से सुनना कॉन्सेप्ट, ठीक है सर। राम, और ये है कौन सर? राम काम क्या करता है भाई साहब? ये है fund manager, mutual fund manager. क्या राम एक फंड मैनेजर है और उसकी जो सैलरी डिपेंड करती है वो डिपेंड करती है कि वो, अ, क्योंकि पब्लिक का पैसा उठा रहा तो पब्लिक का पैसा उठाकर, अ, शेयर market में लगाएगा, और शेयर market में लगाकर अगर परफॉर्मेंस अच्छा होता है, परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो इसका कोई इंसेंटिव मिलता है, इसको बहुत सारी चीजें, बहुत सारे फायदे। टारगेट ये क्या है कि परफॉर्मेंस कैसा कर रहा है फंड मैनेजर।
पैसों को किस तरह से यूज कर रहा है। अब वो ये सोचता है यार परफॉर्मेंस चेक किया कैसे किया जाता है। तो एक तो यार हमारा क्या-क्या था, एक तो था शार्प रेशो, और एक और शार्प रेशो के अलावा क्या था सर, एक था हमारा ट्रेनर रेशो, लेकिन इन सबसे इंपॉर्टेंट था अल्फा। सर अल्फा याद है हम लोग, और अल्फा से निकाला जाता है तो अल्फा निकालने का तरीका था अल्फा ई आर माइनस के या कोई दिक्कत नहीं। सर ई आर को क्या बोल सकते, ई आर तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि म्यूचुअल फंड टॉपिक चल रहा है, तो म्यूचुअल फंड में एक्सपेक्ट रिटर्न नहीं जो उसने कमा चुका है, मतलब सर रिटर्न ऑफ portfolio आरपी बोल सकते हैं या एवरेज रिटर्न भी बोल सकते हैं। तो फॉर्मूला होना चाहिए सर आरपी माइनस के, एक्चुअल में कितना कमाया और कितना कमाना चाहिए। और सर के कैसे निकालते हैं, के याद होगा आपको, CAPM, yes sir, R F plus R M minus R F multiply होता था बीटा ऑफ portfolio से। यस सर याद है, याद है, याद है। अभी और बात करो, धी-, आराम से सुनना धीरे धीरे। सर वैसे इसको, इस इक्वेशन को कुछ बोलते थे, यस इसको बोलते थे एसएमएल, सिक्योरिटी मार्केट। ठीक है, टाइम लगेगा, कॉन्सेप्ट है, अच्छा कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट को ही तो गहराई से समझना तभी तो मजा है। अब मेरा क्या कहना है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। और, और इसको जित-, कित-, क्या मिलेगा सर, अल्फा अगर पॉजिटिव, इस, मतलब इस भाई साहब ने परफॉर्मेंस अच्छा किया, मतलब सर जितना कमाना था बीटा को देखते हुए उससे ज्यादा कमा रहा है, यस। और सर इसका मतलब ये हो गया कि जितना अल्फा ज्यादा आएगा उतना परफॉर्मेंस ज्यादा होगा, यस। तो इसके मन में एक बात आई, अगर कोशिश ये कि दो ऐसे स्टॉक, ऐसे स्टॉक में पैसा लगाया जाए जिसका बीटा कम हो, बीटा कम, अगर बीटा कम है तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या होगा सर, कम ही होगा ना यार, बीटा कम है, यस, रिस्क कम है, तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कम ही होगा। तो ये क्या कर रहा आप सुनना बेटा, ये क्या कर रहा ध्यान से, क्या कहना है यार। देखो वैसे Portfolio Manager, Manager का काम क्या होता है, Portfolio Manager का काम होता है डाइवर्सिफिकेशन। एक जगह पैसा लगाना है कि दो जगह पैसा लगाना है कि बहुत जगह, सर बहुत सारी जगह पैसा लगाना, यस। अनसिस्टमैटिक रिस्क को टोटल खत्म कर देना है, याद है ना यार, अनसिस-, अनसिस्टमैटिक रिस्क को खत्म कर देना है हमको किसी भी हालत में।
ओके सर, अब portfolio मैनेजमेंट मैनेजर जो है वो चाल चलेगा। चाल कैसे चल सकता सुनो, वो सोचता है यार अनसिस्टमेटिक रिस्क गया छोड़ो, हमें तो अल्फा से मतलब, और अल्फा किस पे डिपेंड करता है, सिस्टमेटिक। तो बोले हमारा मेन फोकस डाइवर्सिफिकेशन पे नहीं रहता, हमारा मेन फोकस अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, कटेगा नहीं कटेगा हमें नहीं मालूम। हम स्टॉक ढूंढते भले दस स्टॉक ना होकर हम कुछ ही स्टॉक में पैसा लगाते, हम दो ही स्टॉक में पैसा लगाते ताकि उसका portfolio बीटा कम हो और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न ज्यादा आ जाए। हो सकता है, हो सकता ना यार किसी स्टॉक का अनसिस्टमेटिक रिस्क ज्यादा हो। और समझाने की कोशिश करूंगा, समझाने की कोशिश करूंगा, पर पहले ठीक से सुन लेना। उन्होंने कहा दो स्टॉक चुन, दो स्टॉक चुन। सर market गिरेगा तो वो दोनों स्टॉक ही गिरेगा, गिरेगा, market बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, पर इनका बीटा कम है market से रिलेटेड। लेकिन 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 सिर्फ दो स्टॉक में पैसा लगाना खतरनाक है। It means उसने कहा कि सिर्फ दो तीन स्टॉक ही चुनते यार हम, हमें अनसिस्टमेटिक, ये फंड मैनेजर बहुत इंटेलिजेंट है, बोले अनसिस्टमेटिक रिस्क से मतलब नहीं, वो कटेगा कि नहीं कटेगा वो बाद में गई, हमारा टारगेट है बीटा, और हमने दो ऐसे हमने बहुत सारे स्टॉक पे गए ही नहीं, हमने दो स्टॉक, एक दिक्कत market के मूवमेंट से वो दोनों स्टॉक मूव कर रहे हो, लेकिन अगर बैंकरप्ट हो गया, कुछ प्रॉब्लम आ गई ना, पैसा, ये एक समस्या है। It means इसने कहा हम सिर्फ बीटा को देखेंगे, इसलिए उसने दो ही स्टॉक में पैसा लगा। ठीक है सर, दो ही स्टॉक में पैसा, दो हो सकते, तीन हो सकते हैं। उसका टारगेट सिर्फ क्या है, उसका टारगेट है सिस्टमैटिक रिस्क, उसका टारगेट क्या है, अल्फा पॉजिटिव लाना। सर इनका बीटा क्या था, बीटा portfolio देख, दोनों को देखा तो पॉइंट, ठीक है सर। आरएम क्या था, आरएम ले लो ट्वेल्व परसेंट और आरएफ भी ले लेते हैं सिक्स परसेंट। ठीक है सर, यहां तक हमको बात समझ। इन दोनों के स्टॉक्स में पैसा लगा के इन्होंने कमाया कितना, this is return of portfolio, इन्होंने कमाया फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, हालांकि अनसिस्टमेटिक रिस्क ज्यादा हो गया, मेरा जो है अनसिस्टमेटिक रिस्क ज्यादा, इसका पर्सनल डेविएशन से हमको मतलब नहीं, इसके बीटा से मतलब।
तो क्या इसके हिसाब से मुझे आप अल्फा निकाला जा सकता है? यस सर। तो पहला काम क्या करें? पहला काम कैलकुलेशन ऑफ अल्फा। तो करना क्या चाह रहे हो वो धीरे से समझ में आया, आखिरी में हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा, बस मेरी बात सुनते जाओ। साथ साथ लिखना है कि यस, कैलकुलेशन ऑफ अल्फा। सबसे पहले एस एम एल यूज करें और एस एम एल को यूज करके के ई निकालेंगे। के ई का फॉर्मूला आपके पास लिखा है, six plus twelve minus six और बीटा कितना है पॉइंट नाइन। सर ये आ गया इलेवन पॉइंट फोर। तो क्या अल्फा निकल सकता है? Yes sir. RP minus S M L लिख दूं क्या? के ई लिखने से दिक्कत है तो एस एम एल से जो रिटर्न आ रहा है ना, आरपी माइनस एस एम एल, मतलब सर ये हो गया fifteen percent minus eleven point four zero percent, answer आ जाएगा हमारा फिफ्टीन माइनस इलेवन पॉइंट फोर। तो सर ये कमा रहा है थ्री पॉइंट। कोई दिक्कत है यहाँ तक? यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। आप क्या समझाना चाहते हो ये बात समझ में नहीं आई, बाकी यहाँ तक पहले भी कर ही रहे। पहले यहाँ तक नोट कर लीजिए, फिर बात। अब आगे चल रहे हैं। यस। अब फामा क्या बोलता है? बोलता है इसके दम पर राम को परफॉर्मेंस चेक नहीं, मीन्स इट मीन्स इसमें वो चाल चल रहा है, इसमें स्टॉक का सिलेक्शन सही है या नहीं है, इसके दम पर ये जो 3.6% कमाया है, हो सकता है इन्होंने डाइवर्सिफिकेशन नहीं किया हो, इन्होंने कुछ और किया हो, इसकी वजह से हम इससे शाबाशी नहीं दे सकते राम को। तो बोले किसकी वजह से? तो बोले सुनो, हम जो शाबाशी देंगे वो देंगे कि इनका अनसिस्टमेटिक, अभी जो बात हो रही है वो किस बात, किस बेसिस पे बात हो रही, सिस्टमैटिक रिस्क। बोले नहीं मजा नहीं आ रहा, हमें इसको अनसिस्टमेटिक रिस्क को भी करना चाहिए। इट मीन्स ये जो एसएमएल है, ये जो 11.40% रिटर्न निकाला गया है, ध्यान से सुनना, 11.40 रिटर्न निकाला गया, सिर्फ और सिर्फ ये मार्केट रिलेटेड रिस्क देखा गया है, सिर्फ बीटा देखा गया, टोटल रिस्क नहीं देखा गया कि भाई इसके अंदरूनी में भी कभी-कभी लेबर का भी प्रॉब्लम आया होगा, कभी बैंकरप्सी की सिचुएशन आई होगी, वो नहीं देखा गया। बस ये देखा गया कि मार्केट के मूवमेंट से इन कंपनी में मूवमेंट क्या होगा। तो कहना क्या चाहते हो? कहना बस ये चाहता हूं बीटा को फोकस ना किया जाए, टोटल रिस्क को फोकस। टोटल में मार्केट का मूवमेंट भी आएगा और इंटरनल प्रॉब्लम भी आ जाएगा, उसके बावजूद भी अगर एक्सेस रिटर्न है तो हम कहेंगे स्किल यूज किया है। इट मीन्स मुझे ये जो इन्होंने अल्फा निकाला ना, इससे मैं खुश नहीं हूं, मुझे इससे समस्या है, इससे ये जो एसएमएल है ना, मुझे एसएमएल नहीं चाहिए, मुझे चाहिए on the basis of total risk. और वो कैसे निकालते हैं, उसका नाम है CML, capital market. Sir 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 sir, sir फिर से, फिर से बता रहा हूँ, अब मैं आपको और कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। अब मैं कह रहा हूँ यार standard deviation of market, standard है, मिक्स ना हो तो कुछ अलग फिगर लिखूंगा। Standard Deviation ऑफ मार्केट मान लो है 5% और सर Standard Deviation ऑफ portfolio मान लो है।
ठीक है, मैंने अब आपको और क्वेश्चन बढ़ा रहा हूँ। Standard Deviation ऑफ market दे दिया और Standard Deviation ऑफ portfolio. ठीक है, अब बोलो क्या मांग रहा हूँ? अब मैं मांग रहा हूँ calculation of return as per CML। Sir CML हमने पढ़ा नहीं है, पढ़ा है मैंने पढ़ाया ना करो। Calculation of return as per market line, capital market, CML। Sir वो कैसे निकालते वो मैं बता रहा हूँ ना बेटे, चिंता नहीं करो। ये मैं लगा रहा हूँ और रिटर्न कैसे निकाल, आपको एक्सपेक्ट रिटर्न भी बोलते थे, R F plus R M minus R F divided by Standard Deviation market to Standard Deviation of portfolio. पता है ना, ये आपको याद है, करवाया हूँ मैंने। कैपिटल market थ्योरी जब सीएपीएम स्टार्ट करते थे उससे पहले मैंने आपको कैपिटल market थ्योरी करवाया था। सर याद नहीं आ रहा तो रिवीजन जाकर चेक करो, याद हो जाएगा। ठीक है सर, करते sir R F R F six, R M minus R F है twelve minus divided by, sir divided by Standard Deviation of market, ये दिखाई दे रहा है कितना, फाइव। समझ रहे, एक्सेस रिटर्न इतने डेविएशन के लिए, तो यार आर एम है ना, तो यार market से एक्सेस रिटर्न मिलता है इतना डेविएशन, डेविएशन मतलब टोटल रिस्क, तो portfolio का टोटल रिस्क 6.5% के लिए कितना रिटर्न, तो 12 minus 6 divided by 5 into 6.5 plus 6, 13.8।
13.8। फार्मा बोलता है सुनो सर राम, आपने ऐसा नहीं है कि आपने जो कमाना था एक्चुअल में आपने ज़्यादा कमाया, आपको शाबाशी दी जाती है, पर आपने 0.6% ज़्यादा कमाया, मैं नहीं कहूँगा। मैं कंपैरिजन एसएमएल से करूँ क्यों, मैं कंपैरिजन करूँगा सीएमएल से, मैं कंपैरिजन करूँगा टोटल रिस्क से। सर साफ सुथरी बात ये हुई यार, इतनी कहानी सुनाने की अपेक्षा सीधा बोलो ना कि FAMA Net Selectivity में जो, जो एक्स रिटर्न है वो एक्चुअल में सीएमएल के बेसिस पे निकाला जाता है। यस, इट मीन्स अब मैं काम कर रहा हूँ और अब मैं काम क्या कर रहा हूँ, मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ, एक्सेस रिटर्न बोल सकता हूँ, फिर इसको और क्या बोल सकता हूँ, return due to skill used by folio या फंड। बोले यहाँ आपका एक्चुअल में स्किल यूज हो रहा है, आप जो रिटर्न एक्स्ट्रा रिटर्न कमा रहे हो ना, और बोले कैसे यूज हो रहा है स्किल, बोले स्किल स्टॉक सिलेक्शन में अब आपका स्टिक, अ, स्किल यूज हुआ, और उन्होंने फॉर्मूला रिटर्न निकाला उन्होंने, और रिटर्न कैसे निकाला, बोले return is equal RP minus CML लिख दूं, आरपी बोलो कितना 15 और सीएमएल कितना, सर सीएमएल से आया था हमारा 13.8, 15 माइनस 13.8, 15 माइनस 13.8, बोले 1.2 परसेंट। हाँ, इस पर ये अभी हम मना नहीं करते कि आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, अच्छा है, पर इतना भी अच्छा नहीं है, आपका 1.2 ठीक है सर, पर एक्स्ट्रा तो 3.6 है, तो बोले 3.6 इसलिए है भाई, सुनो, इट मीन्स 3.6 में से 1.2 माइनस करो, 3.6 माइनस 1.2, 2.4% मालूम है एक्स्ट्रा क्यों है आपका, क्योंकि आपने जो अनसिस्टमेटिक रिस्क है ना, आपने स्टॉक में पैसा लगाया, उसकी वजह से आपको कंपनसेशन मिला है। इट मीन्स क्या कहना, क्या कहना चाहते हैं सर, मैं आपको और समझाने की कोशिश, Return for compensation of unsystematic, जो आपने हायर रिस्क लिया है ना दो स्टॉक में, दो स्टॉक में से पैसा लगाया आपने, उसकी वजह से जो आपने हायर रिस्क लिया है ना, हायर रिस्क उसका कंपनसेशन है। और उसका कंपनसेशन क्या है मालूम है? और उसका कंपनसेशन है जो अल्फा आया था, अल्फा को दो पार्ट में बोल, अल्फा माइनस ये जो पूर ऊपर वाला आया था, ठीक है सर, माइनस वन पॉइंट टू, मैं अल्फा को तोड़ दिया हूँ। अल्फा कितना था सर? 3.6, उसमें से 1.2 माइनस कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। तो सर वो आया 2.4। इसका मतलब हुआ क्या? इसका मतलब कुछ नहीं हुआ, इस 3.6% के मैंने दो पार्ट कर दिए। पहला पार्ट में मैंने कहा कि portfolio आपने स्किल यूज किया था स्टॉक सिलेक्शन में, और उस स्किल की वजह से जो रिटर्न निकला है वह है 1.2। हम आरपी का कंपैरिजन सीएमएल से करेंगे, ठीक है, और 3.6 में से 1.2 माइनस कर दो तो बचा हुआ जो पोर्शन है वो इसलिए एक्स्ट्रा मिला है, आपने अनसिस्टमेटिक रिस्क लिया है और ज्यादा रिस्क लेने की वजह से वो जो रिटर्न है वो ये है 2.4। ठीक सर, तो ये बेटे ये सिलेबस में है नहीं है, मालूम है आपको, ये तो मैं इसलिए करवा रहा हूँ कि क्वेश्चन आ गया था, हालांकि वो भी क्वेश्चन सही नहीं थी जो इंस्टीट्यूट ने दिया था, वो क्वेश्चन आ गया था इसलिए। तो सर आईसी, आईसीएआई ने ऐसा फॉर्मूला नहीं लिखा, आईसीएआई ने शॉर्टकट मारा। अब सुनो, सुनो, शॉर्टकट में बता देता हूँ। इंस्टीट्यूट का क्या कहना है, इंस्टीट्यूट का सुनो क्या कहना है। उनका ये कहना है कि देखो भाई, अल्फा निकालने का क्या फॉर्मूला? सर अल्फा निकालने का फॉर्मूला है आरपी माइनस एसएमएल। ये तो निकाले थे ना यार, आ, एसएमएल, हाँ एसएम, एसएमएल मतलब सिक्योरिटी मार्केट लाइन, ठीक है, यही तो अल्फा है। तो अल्फा को हमने दो पार्ट में डिवाइड, सर इसको भी नोट कर ले कि नोट कर लो काम। बोले एक तो हमने किया क्या आरपी माइनस सीएमएल और दूसरा किया सीएमएल माइनस एसएमएल। ये फॉर्मूला याद नहीं करोगे तो भी चल जाएगा। RP minus SML CML CML cut, तो फाइनली यही है, समझा रहा हूँ, समझा रहा हूँ। अगर मैं कहता हूँ आरपी, आरपी मतलब फिफ्टीन, फिफ्टीन में से माइनस कर दूँ सीएमएल, सीएमएल से कितना आया thirteen point eight, fifteen minus thirteen point eight, fifteen minus eight, one point two percent. ये है skill used by fund manager, one point two percent. सिर्फ इस पे आपको, अ, शाबाशी दी जाएगी, पॉइंट टू परसेंट। और सर सीएमएल से कितना आया था थर्टीन पॉइंट एट और एसएमएल कितना आया इलेवन पॉइंट फोर, तो thirteen point eight minus eleven point four percent को क्या बोला जाता है compensation for higher risk, that's it, या कंपनसेशन फॉर अनसिस्टमैटिक। सिलेबस में नहीं था, थोड़ा सा थियरी दे रखा है तो इतना ज़्यादा डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं थी, इस पर मैंने पता नहीं कितना टाइम लगा दिया, पर यार एक क्वेश्चन की वजह से सारी मेहनत, हालाँकि वो क्वेश्चन सही है कि नहीं है वो उस मैटर पे ज़्यादा आपसे बात नहीं करूँगा, ठीक है। तो सर वो क्वेश्चन, हाँ जी वो क्वेश्चन देख लेते हैं।
जिनका अगस्त से में बैच स्टार्ट हुआ था एएफएम का, Portfolio मैनेजमेंट में जाओगे, एक portfolio management page number 88, page number 88 exam में आया था नवंबर 2019। और जिन लोगों के पास ओरिएंटेड बुक्स है या जिनका अप्रैल में स्टार्ट हुआ था, जिन लोगों के पास एग्जाम ओरिएंटेड बुक है या जिनका अप्रैल में स्टार्ट हुआ था क्लास, वो देखोगे Portfolio मैनेजमेंट में ही question number 44 page number 88। ठीक है, तो एक्चुअल में ये क्वेश्चन Portfolio मैनेजमेंट में डल गया था। ठीक है सर, और दोनों लोगों के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ जिन्होंने अभी, जिन लोगों की लाइव क्लासेस चल रही है और ये वाला क्लास मुझे रिकॉर्डेड देना था, उसमें मैंने ये वाला क्वेश्चन करवा दिया। FAMA Net Selectivity का क्वेश्चन है और कहीं भी लिखा नहीं है ये सब, ये बस आपको सोचना पड़ेगा। सर FAMA Net Selectivity दिया नहीं है क्वेश्चन में, ऐसा कुछ भी शब्द नाम भी नहीं दिया है, मजबूरी सी बात की है, बस उठाकर डाल दिया FAMA Net Selectivity. Question number 52 एक बार पढ़ेंगे हो जाएगा। स्टार्ट करें, मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 52 जिनकी बैचेस अभी चल रही हैं, क्वेश्चन नंबर 52, और जिनका, जिनको एग्जाम ओरिएंटेड बुक मिली है, एसएफएम के नाम से बुक मिली होगी, वो देखोगे तो पोर्टफोलियो मैनेज, दोनों Portfolio मैनेजमेंट में ही है। Question number 44 page number 80। ठीक है, डिस्कशन करें। The return of a portfolio A and market portfolio for 12 months are as follows. Portfolio A और market लास्ट 12 मंथ का दिया है, देन में ये रिटर्न फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, और Standard Deviation भी निकाल कर दिया है। Standard Deviation, Standard Deviation you are required to find out the monthly return. ओहो, monthly return मांगा है। Monthly return करना क्या है सर? कुछ नहीं, सबको जोड़ दो डिवाइडेड बाय 12। इसको मत जोड़ देना, ये Standard Deviation है, इसको अलग कर दीजिए, ये Standard Deviation है, सबको ऐड कर देना डिवाइडेड बाय 12, इसको भी सबको ऐड कर देना डिवाइडेड बाय 12 कर देना।
नहीं, you are required to find the monthly, पूरा मंथली पूछ रहा है, attributable to sheer skill of the portfolio management. Sir sheer, sheer skill use किया है, ये यूज नहीं किया, पर स्किल तो यूज किया है मैंने। मतलब सर वो कहना क्या चाहता, कुछ नहीं, वो ये कहना चाहता साहब हमको चाहिए आरपी माइनस सीएमएल। जब भी स्किल यूज करके जो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ने जो रिटर्न एट्रीब्यूटेबल है वो एट्रीब्यूटेबल, लेकिन बस इतना है कि आप मंथली मांगा है। तो सर इनको सर ये क्या दिया है, Standard Deviation, Standard Deviation per month का दिया कि ट्वेल्व मंथ का दिया, सोचेंगे पर मंथ का ही दिया होगा, ये सब मंथली है। हाँ सर ये मंथली है, तो ये स्टैंडर्ड, Standard Deviation निकालना नहीं है। देखो मुझे क्या क्या लगेगा, अगर सीएमएल निकालना सर मुझे Standard Deviation portfolio लगेगा, ये दिया है, मुझे Standard Deviation ऑफ market लगेगा, ये सब दिया हुआ है, तो जरूरत ही नहीं। Point part of monthly return is attributed to the higher risk assumed by the portfolio manager. Higher risk assumed for unsystematic. Sir ये तो समझना पड़ेगा यार, ये तो क्लियर कट नहीं दिया, बस वही तो दिक्कत है। मीन्स सर यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा C M L minus S M L, और आर एफ कितना दिया है, twelve percent, twelve percent per annum दिया है, तो क्योंकि मंथली काम हो रहा है तो इसको वन परसेंट पर मंथ मान लेंगे। एंड द बस इन शब्द से मुझे नफरत है, ये भाई साहब यहाँ तो कुछ और ही कहानी है। सर यहाँ लिखा है portfolio is fully diversified, ये बस एक समस्या है। पर इस मैटर पे ना मैं आपसे बात नहीं करूँगा कि आईसीएआई को ऐसे करना था वैसे करना था, इससे आप खुद डर जाओगे, कॉन्सेप्ट में और दिक्कत आ जाएगी, वैसे ही तो दिक्कत है इस कॉन्सेप्ट में। तो ठीक है सर, समझने की कोशिश करते हैं। समझना क्या है पहले ये, क्योंकि ये हर मंथ का अलग अलग है तो हमें एवरेज तो निकालना पड़ेगा, मतलब मुझे आरपी निकालना पड़ेगा और आरएम तो निकालना पड़ेगा मंथली। तो सीधा डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कर देते ना, दिक्कत क्या है, अच्छे से कर लेते ना। आठ नंबर का क्वेश्चन आया था तो वैसे प्रेजेंटेशन कैसे होना चाहिए, वैसे प्रेजेंट।
Calculation of monthly return, month portfolio A. Average करने के लिए सर इतना बड़ा टेबल बनाया है हम, हाँ बनाया, आईसीएआई ने भी बनाया। आप चाहो तो एवरेज कैसे करते थे, कैलकुलेटर उठा के कर सकते थे, पर ठीक है मैं कर रहा हूँ। सर मंथ जैन लिखोगे कि नहीं लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ, इतना टाइम नहीं है कि मैं जैन कर। Sir month 1 2 3 5 7 10 minus 5 2 2 4 3 और सब 12 महीने होते हैं, अब भूल गए क्या? Minus one point three eight, two point six seven, 3.99 और 1.82 4 5 5 2 पॉइंट जीरो। टोटल मार देते, टोटल तो वैसे कैलकुलेटर में भी कर सकते हैं, पर चलो ठीक। Presentation institute 0.52 minus plus 2.2 plus 2.16 plus 4.1 plus 1 plus 1 तो twenty six point one monthly, monthly क्या इसको सर आरपी बोल सकते हैं या एवरेज रिटर्न भी बोल सकते हैं। Twenty six point one nine divided by twelve, two point one eight two five. Sir चार डिजिट में क्यों? क्योंकि ये भी चार डिजिट में Standard Deviation, Standard Deviation जो दिया वो चार डिजिट में दिया, इसलिए मैंने इसको भी चार डिजिट में कर दिया। Point eight two point zero four plus तो सेवनटीन पॉइंट फोर सेवन, सर ये आर एम आ गया divided by twelve, one point five eight, one point five five eight. ठीक है, चलिए आगे पॉइंट नंबर वन कर रहे हैं, monthly return attribute skill of the portfolio. Monthly return attributed to the, वही शब्द लिख देते।
R minus C M L. तो सर सी एम एल का रिटर्न हमको निकालना पड़ेगा। या सी एम एल का फॉर्मूला क्या है? R F plus R M minus R F, deviation of market, standard deviation of portfolio, है ना। तो जिन्होंने portfolio नहीं किया वो छूना भी मत स्टॉक। आर एफ था वन, आर एम अभी निकाला आपने 1.4558, one. Standard deviation of market per month ही है जो दिया हुआ है, 0.9498, और ये 1.6223। Four five five eight minus one point six plus, तो सर ये आ गया one seven seven eight five. निकाल लेते हैं। आर पी कितना है? आर पी निकाला आपने 2.1825 माइनस वन पॉइंट फाइव, पॉइंट फोर परसेंट। पहला काम तो हो गया सर। अब दूसरा काम क्या बोला है? दूसरा काम बोला है sir, monthly return is attributable to the higher risk by the portfolio manager. Monthly return due to higher risk, monthly return मांग रहा है इसलिए, या return due to higher risk बोल सकते।
Return due to higher risk assumed by portfolio manager. तो सर इस एम एल चाहिए, यस एस एम एल चाहिए। और एस एम एल से कैसे निकालते हैं sir? R F plus R M minus R F to beta. तो इनका ये कहना है क्योंकि portfolio फुली diversified है, portfolio फुली diversified है, फुली diversified मतलब, मतलब जितना market में डाइवर्सिफिकेशन होता है, सब डाइवर्सिफिकेशन है तो अनसिस्टमेटिक रिस्क कहाँ से, बस यही तो समस्या है ना यार। इसको ये पूरी तरह से फ्रेमिंग गलत है, पर फिर भी market अगर पूरी तरह से डाइवर्सिफाई है तो बीटा क्या आएगा, वन ही तो आएगा। अच्छा सर, कैसे आपको एग्जाम में लिखना नहीं है, ये नोट मैं अपने लिए लिख रहा हूँ। Since portfolio is fully diversified, then top portfolio V1 market के बराबर। तो चलो एमएल से निकल, आर एफ हमको मालूम है वन, आर एम ये सर one point four five five minus one, और बीटा तो वन है, तो सर ये तो market के बराबर ही तो रिटर्न आएगा। यस, तो टाइम पास हो गया, उतना ही तो आएगा सर। बीटा वन है तो जो रिटर्न आएगा portfolio का वो तो market के बराबर ही आएगा। ठीक है, अब मैं क्या लिखना है, अब मैं लिखना है return due to higher risk.
और वो मैंने आपको बता चुका हूँ। एल माइनस एम एल कितना आया था सर? 1.7 फाइव माइनस 1.55, 1.7785 माइनस 1.4558, सर आ गया 0.3। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, कैलकुलेशन मुझसे ज़्यादा होता है। 0.404 सही है, 0.322 ठीक। तो ये एक कॉन्सेप्ट था जो मुझको करवाना था, हालांकि सिलेबस में करवाना पड़ा और सिर्फ इसलिए करवाना पड़ा सिर्फ एक क्वेश्चन की वजह से, वो क्वेश्चन था ये।